हमारे साथ एक बेहद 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 खास मेहमान कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, जिन्होंने न सिर्फ अपना कॉरपोरेट दुनिया में अपना नाम और अपना सिक्का जमाया है, बल्कि कॉरपोरेट दुनिया में बड़ा काम करने के बाद वो सामाजिक संस्थाओं के साथ जुड़े हैं और सोशल सर्विसेज में भी अपना पूरा योगदान दे रहे हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं टीवीएस मोहनदास पाई साहब, जो कि इन्फोसिस के फाउंडर रह चुके हैं और उसके बाद वो काफ़ी ऐसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से और सामाजिक संस्थाओं से जुड़े हैं और उन्हीं सामाजिक संस्थाओं में से एक है द अक्षय पात्रा फाउंडेशन, जिसके वो ट्रस्टी भी हैं। पाई साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका जी मीडिया पर और शुक्रिया इस खास मकसद के लिए आपने वक्त भी दिया और आप हमारे साथ जुड़े भी।
शुक्रिया, धन्यवाद।
सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा फ्लैशबैक में ले जाना चाहता हूं सर, कब और कैसे आपके दिमाग में आया कि द अक्षय पात्रा फाउंडेशन के साथ आपको जुड़ना चाहिए?
देखिए, 2000 में 2000 में हम गए थे इस्कॉन इस्कॉन मंदिर में, बेंगलोर में। जब इस्कॉन मंदिर गए थे, हमने देखा कि एक बड़ा मंदिर आया था बेंगलोर में और उधर उनके प्रेसिडेंट थे स्वामी मधु पंडित, उनसे मिले और क्या कि अभी एक मंदिर बनाया, आप एक पाठशाला बनाओ।
जी।
उन्होंने कहा कि पाठशाला स्कूल नहीं होगा, कष्ट होगा।
हम्म।
देन तब हमने कहा कि एक मिड डे मील प्रोग्राम कीजिए। उन्होंने कहा कि क्या है मिड डे मील? हमने बोला कि देखो, तमिलनाडु में एमजीआर करके एक, एक चीफ मिनिस्टर थे। जब वे छोटे थे उनको तो भूख था, भूख पता था उनको। जब वो चीफ मिनिस्टर बने, उन्होंने एक मिड डे मील प्रोग्राम शुरू किया तमिलनाडु में। और मिड डे मील से 10 साल में हर बच्चा जो मिड डे मील खाता था, दो इंच लंबा और 10 केजी, 10 पाउंड, 10 पाउंड ज्यादा वेट उसका हो गया। तो इन्फेंट मोर्टालिटी कम हो गया, लिटरेसी ज्यादा हो गया। अभी तमिलनाडु में gross enrolment rate for education है 49 परसेंट, भारत से सबसे आगे डेवलप है तमिलनाडु। सो हमने कहा था कि आप कीजिए। उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है करेंगे, लेकिन मुझे कुछ चाहिए। हमने पूछा कि क्या चाहिए? उन्होंने कहा कि हमको तीन गाड़ियां चाहिए। तो तीन गाड़ियां हमने दे दी उनको और एक हजार पांच सौ बच्चों को जो स्कूल में थे करीब देवालय के बाजू में, उनको खाना हर दिन जाता था। लेकिन उनको पता नहीं था कि हर दिन का खाना का जो खर्च है वो बहुत ज्यादा होगा साल में। <laughs> तो उन्होंने पूछा था एक तीन ट्रक के लिए। और उसके बाद में एक महीने के अंदर उसको एप्लीकेशंस आ गए बहुत स्कूलों से, साढ़े एक लाख बेंगलुरु में, बेंगलुरु में हमारे शहर में साढ़े एक लाख बच्चों की जो स्कूल थी, हेडमास्टर ने कहा कि हमारे बच्चों को भी खाना चाहिए। तब हमको पता चला कि बेंगलुरु में भी जो एक अमीर एक शहर है, वहां भी भूख का प्रॉब्लम है। इसलिए तब अक्षय पात्रा शुरू हुआ और पहले दो साल में 25,000 का उनको खाना दिया, पचास हजार हो गया, एक लाख हो गया, पांच लाख हो गया, दस लाख हो गया। अभी तो अठारह लाख बच्चों को हम हर दिन एक अनलिमिटेड हॉट हॉट मील देते हैं। हमारे पास कोई कॉर्पस नहीं है, सरकार देती है सिक्सटी परसेंट और भारत के दोष, भारत के जो नागरिक है वो हमको पैसा देते हैं।
अभी तक किसी ने ना नहीं कहा है, क्योंकि हर हर भारतीय नागरिक के दिल में कृतज्ञता है। वो चाहते हैं कि हमारे समाज के बंधु को हम सहाय करें। तो हर दिन अभी हमारे करीब 65 किचन्स किया है भारतवर्ष में, और एक कोविड के कोविड के प्रॉब्लम में भी करीब कल हम छह करोड़ छह करोड़ मील्स हमने डिलीवरी किया होगा, छह करोड़, क्योंकि सब किचनों से पैसा लोग लोग दे रहे हैं, सरकार ने दिया है, तेलंगाना में दिया है, कर्नाटक में दिया है, उड़ीसा में दिया, सब लोगों ने पैसा दिया, हम तो डिलीवर कर रहे हैं। तो हमारा विचार है कि किसी नागरिक को भूखा रहना मंजूर नहीं है। इस इस हमारे देश में खाने के लिए सबके लिए है, सबके लिए, लेकिन लोग गरीब है, उनके पास खाने के लिए पैसा नहीं है। तो हमें प्रार्थना करते हैं कोविड के लिए जरा आपका मदद चाहिए। और पाँच करोड़ भारतीय नागरिक इनकम टैक्स देते हैं। अगर पाँच करोड़ लोग एक परिवार को अडॉप्ट करेंगे, एक परिवार को खाने के लिए हर महीना हर महीना पैसा भेजेंगे, तो हम समझते हैं कि ये 20 करोड़ लोग जो भूखे हैं भारत में अभी भी, उनको भूखा रहना नहीं, भूखा रहना ये तो चले जाएगा। तो अभी चाहिए कि हम सब लोग साथ में आके इनकी मदद करें।
क्या? आ, आ, जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। मोहनदास भाई साहब, आपसे एक चीज मैं जानना समझना चाहता हूँ कि कहाँ एक और बढ़िया इस तरह का हाईटेक बिजनेस इंफोसिस का, और आप एकदम एयर कंडीशन ऑफिस और बड़े-बड़े बोर्ड रूम्स में बैठने वाले, और एक तरफ बिल्कुल छोटी-छोटी स्कूलों में जहां कुछ सुविधाएं नहीं है और वहां बच्चे जो भूख से परेशान हैं उनको खाना देना, दोनों बड़ी लाइफ की एकदम कॉन्ट्रास्ट है। एक लाइफ बिल्कुल ही अलग फ्लैशी लाइफ है और एक वो जीवन की एकदम हकीकत और सच्चाई। तो वहां से यहां तक ये किस बात ने आपको इतना प्रोत्साहित किया कि नहीं अब ये करना चाहिए? और दूसरी बात, लोग क्या इस तरह से अक्षय पात्र से किस तरह से जुड़ सकते हैं वो भी बताएं सर।
हम भारत के शहरों में पैदल जाते हैं, कभी-कभी देखते हैं कि छोटे-मोटे बच्चे रोड में हैं, उनको खाना नहीं, आकर पूछते हैं, तो बहुत दुख होता है। दुख होता है क्योंकि हम वो बच्चे हो सकते थे। हमारा जन्म हुआ एक अच्छे परिवार में, हमारे माता-पिता ने बहुत कष्ट किया, हमको शिक्षा दिया, वो शिक्षा से हम आगे आए। लेकिन हमको अच्छे अच्छे फैमिली में हमारा हमारा प, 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 हम पैदा नहीं होते तो हम भी सड़क में बैठ सकते हैं ना। हमने किसी से पूछा नहीं है कि हम किसी परिवार में जन्म ले, ये तो कोई फेट है, कोई चांस है। इसलिए जब हम बच्चों को देखते हैं आंखों में आंसू आती है कि कुछ करना है, कुछ करना है, क्योंकि भारतवर्ष में किसी बच्चे को भूख से भूख से सोना नहीं है, वैसा नहीं होना, वैसा समाज हमारा भारत में नहीं रहना है, क्योंकि भारत में सब कुछ है, दया है, लोग है, पैसा है, सब कुछ है, लेकिन डिलीवरी मैकेनिज्म नहीं था। तो वो तो बहुत दुख था। इसलिए जब मौका मिला स्वामी मधु पंडित से बात करने का, ये तो हुआ। और एमजीआर एमजीआर जी ने किया था, वो तमिलनाडु में किया था, उसका हमारे पहले किया था, और अभी तमिलनाडु बहुत आगे बढ़ गया है। तो हमने हमने क्या कि कीजिए तो हो गया। अभी मैं समझता हूं कि जो लोग दूसरों को मदद करना चाहते हैं वो अक्षय पात्र को पैसा दे सकते हैं, अक्षय पात्र के साथ वॉलंटियर कर सकते हैं, अक्षय पात्र का ब्रांड एम्बेसडर बन सकते हैं, अब साथ ही उनके लिए किचन बनाने के लिए पैसा दे सकते हैं और वॉलंटियर भी देते हैं। हमने कहा कि अगर आपके पास पैसा है तो पैसा दो, अगर आपके पास टाइम है तो टाइम दो, वॉलंटियर करो, लेकिन कुछ करो। और हर नागरिक को, हर हमारा एक कर्तव्य है भारत देश में कि कोई भी भूखा ना रहे, कोई भी भूखा ना रहे, वो एक हमारा सपना है, हमारा कर्तव्य है। अगर हर नागरिक कुछ पैसा देगा, कुछ मदद करेगा, या तो अक्षय पात्रा और दूसरे संस्थान से काम करेगा, ये तो हम तो दूर कर सकते हैं।
जी, और आपने जो कहा ना कि पै साहब के सारे बच्चे उन्हें खाना मिले, कोई भूख से न रहे, इस पर मैं दो पंक्तियां नरेश सक्सेना साहब हैं, एक जाने माने कवि, उन्होंने जो भूख पर कविता लिखी वो एकदम सही और सटीक आज के माहौल में बैठती है। और उनका ये कहना है, भूख सबसे पहले दिमाग खाती है, उसके बाद आंखें और फिर जिस्म में बची बाकी चीजों को छोड़ती कुछ भी नहीं है भूख। वह रिश्तों को खाती है, माँ का हो या बहन और बच्चों का। बच्चे तो उसे बेहद पसंद है, जिन्हें वह सबसे पहले और बड़ी तेजी से खाती है, और बच्चों के बाद बचता ही क्या है। तो अगर बच्चे ही नहीं तो भविष्य क्या। और इसलिए बच्चों को खाना खिलाने का जो काम अक्षय पात्र फाउंडेशन कर रहा है और जिसमें आप पहल कर रहे हैं टीवी मोहनदास पै साहब, बहुत ही सराहनीय है और मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं, शुभकामनाएं देना चाहता हूं। जिस नोबल कॉज के साथ आप इतनी मेहनत कर रहे हैं वो ज्यादा से ज्यादा सक्सेसफुल हो और आप और हम साथ में मिलके एक बार जिंदगी में जरूर देखेंगे कि शायद दुनिया में कोई भी भूखा न सोए, तभी शायद ये मिशन कंप्लीट होता हुआ दिखेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज हमारे लिए वक्त निकालने के लिए मोहनदास पै साहब।
बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.
Thank you sir.